तो दोस्तों इस वीडियो में आपसे मैं BA Multimedia Course के बारे में आपसे मैं इस वीडियो में डिस्कस करने वाला हूं। तो आपका स्वागत है दोस्तों मेरे इस चैनल में। तो आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें क्योंकि आपको इस वीडियो के माध्यम से काफ़ी अच्छी जानकारी आपको प्राप्त हो जाएगी। और आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और भी काफ़ी सारे कोर्सेज के बारे में भी वीडियोस मिल जाएंगी। आप इस वीडियो के ख़त्म होने के बाद उन वीडियोस को भी ज़रूर देखिएगा। तो चलिए अब हम अपनी इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो अगर आपसे मैं BA Multimedia Course के बारे में आपसे मैं डिस्कस करूं तो बीए का मतलब होता है Bachelor of Arts और BA Multimedia का जो कोर्स है, जय कोर्स एक अंडर ग्रेजुएट लेवल की डिग्री का कोर्स होता है। तो जय कोर्स तीन वर्ष का कोर्स होता है जिसमें कुल छः सेमेस्टर होते हैं। तो जय कोर्स एक ऐसा कोर्स है जिसके माध्यम से स्टूडेंट्स को graphic design, video profession, web designing, animation और अन्य संबंधित विषयों के बारे में स्टूडेंट को जानकारी प्रदान की जाती है। तो यह एक ऐसा कोर्स है जो मल्टीमीडिया प्रोडक्शन और डिज़ाइन के कंसेप्ट्स को समझने के लिए डिज़ाइन किया गया है। तो यह कोर्स स्टूडेंट्स को वेरियस मीडियम्स जैसे कि graphics, animation, video, web designing और ऑडियो प्रोडक्शन के थ्रू मीडिया कंटेंट को क्रिएट करने की जो स्किल्स होती हैं वो स्टूडेंट को स्टडी करवाता है। तो इस कोर्स में आपको जो थ्योरी के साथ साथ जो प्रैक्टिकल की जो नॉलेज होती है वो भी आपको दी जाती है। आपको जो मल्टीमीडिया टूल्स और सॉफ्टवेयर होते हैं जैसे कि Adobe Photoshop, Illustrator, Premiere Pro, After Effects और थ्री डी मॉडलिंग जैसे जो सॉफ्टवेयर होते हैं उनका इस्तेमाल करना आपको सिखाया जाता है। तो अगर दोस्तों आप इस प्रकार की फील्ड में अगर आप इंटरेस्ट रखते हो तब तो आपको जय कोर्स आपको जरूर करना चाहिए। इस कोर्स को पूरा करने के बाद आपको काफ़ी अच्छी जॉब की जो अपॉर्चुनिटी है वो भी आपको मिल सकती है। और अगर आप इस कोर्स को करने के बाद अगर आप अपनी स्टडी को आगे कंटिन्यू रखना चाहते हो तो दोस्तों आप एमए के लिए भी आप अप्लाई कर सकते हो। अभी आपसे मैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं कि यानी आप इस कोर्स में आखिर किस प्रकार से एडमिशन ले सकते हो। तो इस कोर्स में आपको एडमिशन लेने के लिए दोस्तों आपको जो 12th की जो क्लास है उसे आपको पास करनी पड़ेगी। आपको जो 12th की जो क्लास है उसे आपको फिफ्टी परसेंटेज मार्क्स से ज़्यादा आपको पास करनी पड़ेगी, तो तभी आप इस कोर्स के लिए एलिजिबल हो पाओगे। और आप चाहें तो आप 12th की क्लास आप किसी भी स्ट्रीम में पास कर सकते हो। और साथ में दोस्तों मैं आपको ये भी बताना चाहता हूं कि काफ़ी सारी यूनिवर्सिटीज़ का जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है इस कोर्स के रिगार्डिंग वो डिफरेंट भी हो सकता है। अभी आपसे मैं जॉब प्रोफाइल्स के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं कि यानी अगर आप इस कोर्स को पूरा कर लेते हो आपको किस प्रकार की जॉब मिल सकती है। तो दोस्तों आप ग्राफिक डिज़ाइनर बन सकते हो, आप मल्टीमीडिया स्क्रिप्ट राइटर बन सकते हो, आप वेब डिज़ाइनर बन सकते हो, आप एनिमेटर बन सकते हो, आप वीडियो एडिटर बन सकते हो, आप आर्ट डायरेक्टर बन सकते हो। इसके अलावा दोस्तों आप जो टीचिंग की जो जॉब है उससे भी आप हासिल कर सकते हो। तो जैसा सब आपकी पर्सनल स्किल और नॉलेज के ऊपर डिपेंड करता है कि आपको कौन से सेक्टर में आपको जॉब मिल सकती है।
अभी आपसे मैं सिलेबस के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं कि यानी आप इस कोर्स में आखिर किस प्रकार का जो सिलेबस होता है उसे आप स्टडी करते हो। तो इस कोर्स में आप English, creativity and design skills, introduction to digital media, introduction to cinematography etcetera जो टॉपिक्स और जो सब्जेक्ट्स होते हैं वो आप इस कोर्स के माध्यम से दोस्तों आप स्टडी करते हो। और भी इस कोर्स में कई सारे सब्जेक्ट्स होते हैं जो आपको इस कोर्स के दौरान आपको करवाए जाते हैं। और साथ में दोस्तों मैं आपको ये भी बताना चाहता हूँ कि काफ़ी सारी यूनिवर्सिटीज़ के सिलेबस के हिसाब से जै जो सब्जेक्ट हैं वो डिफरेंट भी हो सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में मैंने आपसे BA Multimedia Course के बारे में आपसे मैंने इस वीडियो में डिस्कस किया है। मुझे लगता है कि आपको इस वीडियो के माध्यम से काफ़ी अच्छी जानकारी आपको प्राप्त हुई होगी। और अगर आपको किसी भी प्रकार का कोई डाउट है तो दोस्तों आप नीचे मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो, नहीं तो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और भी काफ़ी सारे कोर्सेज के बारे में वीडियोस मिल जाएंगी, आप उन्हें भी एक बार जाकर ज़रूर देख सकते हो। तो अंत में दोस्तों अभी आपको यह वीडियो कैसी लगी? अगर आपको यह वीडियो पसंद आई है तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हो और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। धन्यवाद।